Hello friends, welcome to the channel. आज हम ऐसे महान कलाकार, चित्रकार की बात करने वाले हैं जिनका जन्म रूस में हुआ, लेकिन जब वो एक बार हिमालयों की पहाड़ियों में आए, यहाँ की सुंदर वादियों में जब वो रहे तो यहीं के होकर रह गए। चाहकर भी इस खूबसूरत मनमोहक वातावरण को वो छोड़कर ना जा सके और अपने जीवन का काफ़ी समय इन्होंने यहीं बिताया। महर्षि की जिनको उपाधि दी गई, ऐसे ही महान कलाकार की हम आज बात करेंगे, Nicholas Roerich की हम आज बात करेंगे। इनका जन्म 9 अक्टूबर 1874 में रूस के सेंट पीटर्सबर्ग शहर में हुआ था। रूस की राजधानी मॉस्को है, सेंट पीटर्सबर्ग नहीं है। इनकी पत्नी हेलेना रॉरिक थी। ये आप इनका फैमिली फ़ोटो देख सकते हो, इनके दो बेटे एंड इनकी वाइफ। इनकी graduation art, history, philosophy, law और आर्कियोलॉजी पुरातत्व में हुई थी सेंट पीटर्सबर्ग यूनिवर्सिटी से। इनको शुरू से ही कला में काफ़ी दिलचस्पी थी। ये हिप्नोसिस जैसे कि सम्मोहित करना किसी को, उसमें भी काफ़ी दिलचस्पी लेते थे। इनकी paintings इतनी खूबसूरत होती थी, कई बार ये भी कहा जाता था कि ये अपनी paintings के लिए हिप्नोसिस या स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस का यूज़ करते हैं। इन्होंने अपना काफ़ी जीवन जो है हिमाचल प्रदेश के कुल्लू के नगर में बिताया। नगर में नगर आर्ट गैलरी या Roerich art gallery इन्हीं को समर्पित है, इन्हीं के नाम पर है। रॉरिक जो थे इतने महान कलाकार थे, इन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान और उससे पहले कला को संरचने में काफ़ी योगदान दिया। काफ़ी कलाकृतियाँ जो हैं वो नष्ट ना हो जाएं, उनको पिरोनों में, पिरोने में, उनको संभाल कर रखने में काफ़ी इन्होंने योगदान दिया। इसी के लिए इनको काफ़ी बार नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी नॉमिनेट किया गया, लेकिन इनको नोबेल प्राइज़ नहीं मिला, वो अलग बात है। ये आप Nicholas Roerich का फ़ोटो देख सकते हो। Nicholas Roerich ने दुनिया भर में भ्रमण किया, काफ़ी अपनी कला के नमूने पेश किए, प्रदर्शनियाँ जो है वो लगाई जाती थी इनकी कला की। काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध ये कलाकार बन चुके थे। रशिया, यूरोप, मध्य एशिया, मंगोलिया, तिब्बत, चाइना, जापान और भारत, जगह-जगह इन्होंने अपनी कला का प्रदर्शन किया।
1928 में जब ये चौबीस साल के थे, चौवन साल के, तो इनका मन हुआ कि ये हिमालय के ऊपर, जो हिमालय पर्वत है, उनके ऊपर paintings बनाए। तो जब ये हिमालय के ऊपर paintings बनाने के लिए हिमाचल में आए तो कुल्लू में ये वहाँ पे रुके। तो यहाँ की खूबसूरत वादियों को देखकर इतने ज़्यादा सरप्राइज़ हो गए हिमालय की ब्यूटी से, ये यहीं पे बसने का इन्होंने निर्णय ले लिया। अपने जीवन के आखिरी दो दशक इन्होंने यहीं पे बिताए। इवन इन्होंने अपना अंतिम समय भी कुल्लू में ही बिताया। बहुत सी paintings इन्होंने हिमालय के ऊपर बनाई है, लगभग सात हज़ार से भी ज़्यादा paintings इन्होंने अकेले हिमालय के ऊपर ही बनाई। शायद ही आज ऐसा कोई म्यूज़ियम होगा पूरी दुनिया में जहाँ पे Nicholas Roerich की पेंटिंग नहीं होगी। ये कुछ इनकी फ़ोटोज़ हैं। इनके वर्क्स के बारे में बात करते हैं तो drops of life, pearl of striving, signs of Maitreya, banners of east, Tibetan stronghold, ये इन्हीं की paintings में से एक पेंटिंग जो है आप यहाँ पे देख सकते हो। वर्ल्ड वॉर के दौरान प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 तक चला। तो आपको पता ही है जब भी कोई युद्ध होता है तो बहुत ज़्यादा सफरिंग्स होती है। इसमें हर कोई, बच्चे हैं, बूढ़े हैं या वुमेन है या जो युद्ध कर रहा है, हर कोई सफ़र करता है। तो जो भी वॉर से होने वाले नुकसान, वॉर हॉरर्स के ऊपर इन्होंने बहुत ज़्यादा paintings बनाई। उनमें से कुछ paintings आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि the last angel, ominous signs, human deeds, doomed city, the lurid glare या द सिटी ऑफ सरपेंट। ये इनकी paintings में से एक है, कुछ एक। इन्होंने रिलीजियस paintings में भी काफ़ी योगदान दिया। जायपो श्री कृष्णा, कल्कि अवतारा, Buddha the giver, Sancta Protectrix, conflagration, Saint Sergius या सेंटली घोस्ट, ये आप इनकी paintings देख सकते हो। इनके कुछ एक पब्लिश्ड वर्क्स में से देखिए, Himalayas the abode of light जो उन्नीस सौ सैंतालीस में पब्लिश हुआ, एटलाई Himalayas, एडामंट 1925 में, फ्लावर्स ऑफ मौर्या या कंप्लीट वर्क्स। ये एक ऐसे महान इंसान थे जिन्होंने हिमालय संस्कृति को भी पिरोने में काफ़ी योगदान दिया। इसी कारण इन्हें महर्षि की भी उपाधि दी गई है। या आप इनके कुछ paintings के नमूने देख सकते हो। ये खुद Nicholas Roerich हैं।
इनकी एक प्रदर्शनी के दौरान ही, इनके paintings की एग्जीबिशन के दौरान इनकी मुलाकात जवाहरलाल नेहरू से हुई। जवाहरलाल नेहरू, ये आप इस फ़ोटो में देख सकते हो, इंदिरा गांधी है और यहाँ पे ये खुद Nicholas Roerich है। तेरह दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को इनकी मृत्यु हो गई। इनकी समाधि जो है महर्षि समाधि के नाम से ही है। नग्गर में एक art gallery है जिसको Roerich art gallery भी कहा जाता है, जो Nicholas Roerich को ही समर्पित की गई है। बहुत फेमस art gallery है जहाँ पे इनके कला के काफ़ी ज़्यादा आपको वहाँ पे नमूने मिलेंगे। ये Nicholas Roerich की गाड़ी जिसका ये यूज़ करते थे, ये आज भी म्यूज़ियम में रखी गई है। ये माउंटेन्स हैं हिमालय के, जिनको Nicholas Roerich को समर्पित किया गया है। ये उनके नाम पर इनका नाम रखा गया है। जो भी वर्क्स, जो भी paintings Nicholas Roerich ने की, उनको आप आज भी देख सकते हो। आज भी ऐसा लगता है कि वो paintings जो है उनके Nicholas Roerich अपनी कला जो है उसे हमें दर्शा रहे हैं, जो आज भी हमारे बीच में है। ऐसे महान कलाकार को इतिहास कभी नहीं भूल सकता। Nicholas Roerich जैसे पेंटर्स दुनिया में बहुत कम होते हैं। ऐसे महान कलाकार को हम अपनी इतिहास में हमेशा याद रखेंगे। So this is all about Nicholas Roerich. Thank you so much.